हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Ravi study GK पर। फ्रेंड्स, आज हम एक Polity का मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक लेके आए हैं जिसमें हम कवर करेंगे संविधान संशोधन, और हम बात करेंगे संविधान संशोधन से रिलेटेड टॉप 40 इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज़ के बारे में। तो टॉप 40 मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस यहाँ पे हम डिस्कस करने वाले हैं। हमारे संविधान में कौन-कौन से संशोधन हुए हैं, वो कौन-कौन से ईयर में हुए हैं और किस लिए संशोधन हुआ है। तो सभी जो भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स होंगे ना वो हम कवर यहाँ पे सभी करेंगे। तो आप लोगों को इस वीडियो सेशन में शुरू से अंत तक बने रहना है। ये टॉपिक आपके सभी कॉम्पिटिटिव exam के लिए बहुत ही इम्पॉर्टेंट है। तो अगर आप फ्रेंड्स किसी भी कॉम्पिटिटिव exam की तैयारी कर रही हैं, ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा बेनिफिशियल होने वाला है। तो चलिए आज का इम्पोर्टेंट सेशन शुरू करती हैं। इसके अलावा एक और इम्पॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है फ्रेंड्स, डेली Current Affairs के आपको टॉप 20 क्वेश्चन हम रेगुलर कराती हैं जो कि हमारे channel Current Affairs by Ravi पर आपको मिलेंगे। तो इसके लिए आप हमारे चैनल को फॉलो ज़रूर किया करें और डेली सीए का जो सेशन होता है ना उसे बिल्कुल मिस ना करें, उस वीडियो को ज़रूर अटेंड करें, उसमें सभी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपको कराए जाती हैं आने वाले एग्ज़ाम्स के लिए। और आप हमारी एप्लीकेशन जो है Ravi Study GK उसे डाउनलोड कर सकती हैं प्ले स्टोर से। तो चलिए अब बात करते हैं। अब देखिए संविधान संशोधन से कुछ पहले हम इम्पॉर्टेंट पॉइंट देख लेते हैं। संविधान संशोधन क्या है, देखिए इसके बात करें। देश के मौलिक कानून यानी संविधान में बदलाव करने की प्रक्रिया को संवैधानिक संशोधन कहा जाता है। कुछ भी हमें चेंजेस करने हैं, जैसे संविधान में जो पहले लिखा गया है अगर उसमें कुछ भी बदलाव करना है, कुछ भी ऐड करना है, तो उसके लिए हमें संशोधन उसमें करना होगा, उसे ही कह दिया संवैधानिक संशोधन। भारत के संविधान में संशोधन करने का उद्देश्य देश के मौलिक कानून या सर्वोच्च कानून को बदलावों के माध्यम से और मजबूत करना है। भारत के संविधान में संशोधन के लिए निर्धारित जो संशोधन प्रक्रिया है वो ना तो ब्रिटेन की तरह लचीली है, ना अमेरिका की तरह कठोर है, बल्कि ये दोनों का संश्लेषण है। ऐसा नहीं कि बहुत हार्ड है, अपनी मनमर्जी चला दी है, ऐसा भी नहीं कि बस कुछ भी कर दिया हो, बिल्कुल एक कहता है ना बीच का जो माध्यम है उस तरह से संशोधन किया जाता है। भारतीय संविधान में संशोधन की पहल संसद के किसी भी सदन में शुरू की जा सकती है, जाएगी दोनों सदन में ही, लेकिन शुरू किसी में भी हो सकती है, चाहे लोकसभा हो या राज्यसभा। भारत के संविधान के अनुच्छेद 368 भाग 20 के तहत संसद इसमें और इसकी प्रक्रियाओं में संशोधन कर सकती है। ये आर्टिकल इम्पॉर्टेंट है, बहुत ज़्यादा इसको याद रखेंगे कि संसद जो है ना वो, अ, संविधान में और या उसकी प्रक्रियाओं में संशोधन कर सकती है। किस अनुच्छेद के तहत? अनुच्छेद 368।
इसके अलावा संसद उन प्रावधानों में संशोधन नहीं कर सकती जो संविधान की मूल संरचना का निर्माण करते हैं, जैसे कि केशवानंद भारती मामले में सर्वोच्च न्यायालय ने फैसला सुनाया था। कौन से ईयर का है ये मामला? 1973, 1973 का। भारतीय संविधान में संशोधन की व्यवस्था कहाँ से ली गई है, किस देश के संविधान से लिया है इसे? दक्षिण अफ्रीका। ये पॉइंट काफ़ी इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में डायरेक्ट यहाँ से क्वेश्चन आपका आ सकता है। ठीक है फ्रेंड्स, तो ये जो पॉइंट्स हमने बताए ना, इनको याद रखिएगा, ये बेसिक से पॉइंट है लेकिन इंपॉर्टेंट है। चलिए अब शुरू करते हैं क्वेश्चंस के बारे में। पहला क्वेश्चन है, भारत के संविधान में पहली बार किस वर्ष संशोधन किया गया था? पहली बार कॉन्स्टिट्यूशन में अमेंडमेंट कब संशोधन हुआ था? तो ये हुआ था उन्नीस सौ इक्यावन, 1951 में। अब इस संशोधन के द्वारा कई सारे अनुच्छेद, अनुसूची जोड़ी गई थी हमारे संविधान में। देख लीजिए, तो इस संशोधन अधिनियम के द्वारा जो अनुच्छेद जोड़े गए वो कौन-कौन से थे? पंद्रह, उन्नीस, पिचासी, सतासी, एक सौ चौहत्तर, एक सौ छिहत्तर, तीन सौ चौदह, तीन सौ बयालीस, तीन सौ चौहत्तर और तीन सौ छिहत्तर। तो इन सभी जो अनुच्छेद है उसमें संशोधन किया गया था और दो नए अनुच्छेद जिसमें है इकतीस का ए और इकतीस का बी, और इसी के तहत नौवीं अनुसूची को भी संविधान में शामिल किया गया था। तो कुछ जो अनुच्छेद है उनमें तो संशोधन हुआ, कुछ जोड़े गए हैं। तो अगर डायरेक्ट क्वेश्चन आप लोगों से ये बने, नौवीं अनुसूची को संविधान में किस संशोधन के तहत जोड़ा गया था, तो वो था पहला संशोधन जो हुआ था उन्नीस सौ इक्यावन। ठीक है, इसको याद रखेंगे, इसलिए हमने यहाँ पे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स भी दिए हैं। अगला क्वेश्चन है, किस संविधान संशोधन द्वारा भारत एवं बांग्लादेश के मध्य हुए चार साल पुराने भूमि सीमा समझौते को लागू किया गया? तो ये किस संविधान संशोधन के द्वारा लागू हुआ था? तो इसका संशोधन कौन सा है? सौवां संशोधन अधिनियम 2015। इस अधिनियम की बात करें तो इसमें देखिए भारत और बांग्लादेश के बीच जो भूमि सीमा समझौता था ये उसकी पुष्टि करता है। तो इस समझौते के अनुसार भारत बांग्लादेश ने भारत के कब्जे से 111 एनक्लेव पर कब्जा कर लिया और भारत को बांग्लादेश से कितने एनक्लेव प्राप्त हुए थे? इक्यावन एनक्लेव प्राप्त हुए थे। तो पहले तो जैसे कब्जा वगैरह करते, फिर लड़ाई झगड़ा ना हो इसके लिए समझौता करा लिया गया और इसे समझौते को संविधान के सौवां संशोधन अधिनियम के तहत लागू किया गया। नेक्स्ट बात करते हैं, अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा संशोधन अधिनियम मिनी संविधान माना जाता है? कुछ यहाँ पे अमेंडमेंट्स दी हैं, इनमें से मिनी कॉन्स्टिट्यूशन, मिनी संविधान कहते हैं किसे? बयालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ छिहत्तर को।
यहाँ के देखिए इंपॉर्टेंट पॉइंट देखिए। अब इस संशोधन से ना संविधान में कई सारे बदलाव हुए थे, जैसे इससे मौलिक कर्तव्यों को भी शामिल किया गया, आपातकालीन प्रावधानों का इसमें विस्तार किया गया। इस संशोधन ने प्रस्तावना में समाजवादी, धर्मनिरपेक्ष और अखंडता शब्द जो है ये जोड़े, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। इसके अलावा संशोधन ने संविधान की सातवीं अनुसूची में भी बदलाव किया था और जो संविधान में 53 अनुच्छेद हैं उन्हें परिवर्तित किया। ये संशोधन इंदिरा गांधी की अध्यक्षता में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के द्वारा आपातकाल के दौरान अधिनियमित किया गया था। तो कई सारे बदलाव हुए थे इस संविधान संशोधन से, जो कि है बयालीसवां, इसलिए इसको कहा जाता है मिनी संविधान। अगला क्वेश्चन है कि संविधान संशोधन द्वारा राज्यों का चार वर्गों में विभाजन समाप्त कर उन्हें चौदह राज्यों और छह केंद्र शासित क्षेत्रों में विभक्त किया गया था। तो ये हुआ था सातवें संविधान संशोधन 1956 के द्वारा। अभी जो सातवां संविधान संशोधन है इसकी बात करें तो 1956 के सातवें संवैधानिक संशोधन अधिनियम ने दो या अधिक राज्यों के लिए एक ही व्यक्ति की राज्यपाल के रूप में नियुक्ति को बढ़ावा दिया कि दो या दो से अगर ज़्यादा भी राज्य हैं तो उनके एक राज्यपाल हो सकती हैं, एक राज्यपाल नियुक्त हो सकती हैं, तो इसको बढ़ावा दिया था सातवें संवैधानिक संशोधन ने। ये जो संशोधन है उच्च न्यायालय के अतिरिक्त और कार्यकारी न्यायाधीशों की नियुक्ति भी करता है। इसने दो या दो से अधिक राज्यों के लिए एक उभयनिष्ठ उच्च न्यायालय की स्थापना का प्रस्ताव किया। अगला क्वेश्चन देखिए, भारत के किस संवैधानिक अधिनियम में मतदान करने की आयु घटाकर 21 वर्ष से 18 वर्ष कर दी गई थी? पहले मतदान करने की आयु 21 साल थी, लेकिन फिर इसको घटाकर जो 18 साल किया गया ना, इसके लिए भी एक संशोधन हुआ, एक अमेंडमेंट हुआ। कौन सा था वो? इकसठवां संविधान संशोधन, जो कि हुआ था 1989 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय संविधान के किस संशोधन अधिनियम द्वारा लोकसभा और राज्यसभा की राज्यों की जो विधानसभा है उसमें अनुसूचित जाति और जनजाति के आरक्षण को 10 वर्षों के लिए बढ़ाया गया? तो लोकसभा और जो राज्य में विधानसभा है उसमें देखिए जो शेड्यूल ट्राइब्स और शेड्यूल कास्ट हैं उनके आरक्षण को 10 साल बढ़ाया गया था 104वें संविधान संशोधन अधिनियम 2020 से। तो 104वां जो संवैधानिक संशोधन अधिनियम है उसने लोकसभा और राज्य विधानसभा में एंग्लो इंडियन के लिए सीटों के आरक्षण को समाप्त कर इसकी जगह जो एससी और एसटी का आरक्षण है उसे 10 साल तक बढ़ा दिया।
भारत के संविधान का जो अनुच्छेद 331 है, इसके तहत राष्ट्रपति द्वारा एंग्लो जो इंडियन समुदाय है उसके सदस्यों को लोकसभा में नामित किया जा सकता था, लेकिन फिर इनके सीटों का आरक्षण जो है वो समाप्त कर दिया। अगला क्वेश्चन, किस संवैधानिक संशोधन के तहत लोकसभा, राज्य विधानसभाओं और राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली की विधानसभा में कुल सीटों में से एक तिहाई सीटें महिलाओं के लिए पंद्रह साल के लिए आरक्षित रहेंगी? ये किस संविधान संशोधन के तहत है? तो ये इसके लिए है एक सौ छहवां संविधान संशोधन 2023। बिल्कुल लेटेस्ट है ये, इसको अच्छे से याद रखिएगा। इस संविधान संशोधन के द्वारा एक नया अनुच्छेद जोड़ा गया जो कि था 334 का ए। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि संवैधानिक संविधान संशोधन के द्वारा दिल्ली को राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र बनाया गया। तो दिल्ली जो नेशनल कैपिटल टेरिटरी बनी थी, इसके लिए अमेंडमेंट हुआ था सिक्सटी नाइन, उनहत्तरवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ इक्यानवे। इस अधिनियम के तहत आदित्यनाथ झा दिल्ली के पहले उपराज्यपाल बने। Very very important question, Delhi के पहले उपराज्यपाल कौन बने? आदित्यनाथ झा। अगला क्वेश्चन है कि संविधान संशोधन में उच्च न्यायालयों के न्यायाधीशों की सेवानिवृत्ति, जो उनकी रिटायरमेंट एज है ना, उसे साठ वर्ष से बढ़ाकर बासठ वर्ष किया गया। तो इसके लिए जो अमेंडमेंट हुआ वो कौन सा था? पंद्रहवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ तिरसठ। अगला क्वेश्चन है कि संविधान संशोधन द्वारा लोकसभा के कार्यकाल को छः वर्ष से घटाकर पाँच वर्ष कर दिया। तो लोकसभा का जो देखिए कार्यकाल है, जो टर्म है, उसे छः से पाँच कर दिया गया था। किस संविधान संशोधन से? चवालीसवें संविधान संशोधन 1978 से। अब ये जो संविधान संशोधन था, इस ये हमें बताता है कि संविधान के अनुच्छेद 31 के तहत जो संपत्ति का अधिकार है उसे मौलिक अधिकार से हटाकर कानूनी अधिकार बना दिया। ये क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इसके लिए जो अमेंडमेंट हुआ था वो कौन सा था? चवालीसवां संशोधन अधिनियम। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस संविधान संशोधन में मताधिकार की न्यूनतम आयु 21 से 18 कर दी? तो 21 वर्ष से घटाकर 18 वर्ष की थी इकसठवें संविधान संशोधन जो कि हुआ था 1989 में। और इसमें जो है कौन से अनुच्छेद में संशोधन हुआ था? अनुच्छेद 326 में संशोधन करके इसको लागू किया। मतदान की आयु 21 से घटाकर 18 वर्ष करने वाले प्रधानमंत्री कौन थे? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। तो कौन थे? राजीव गांधी जी।
अगला क्वेश्चन है, किस संविधान संशोधन के द्वारा बोडो, डोगरी, मैथिली तथा संथाली भाषाओं को संविधान की आठवीं अनुसूची में जोड़ा गया? तो इन सभी भाषाओं को जो एट्थ शेड्यूल है उसमें जोड़ा गया था और इसके लिए अमेंडमेंट हुआ था बयानवा संवैधानिक संशोधन जो कि है 2003 में। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस संविधान संशोधन अधिनियम का संबंध जीएसटी से है? Goods and service tax. GST लागू करने के लिए जो अमेंडमेंट हुआ वो कौन सा था? 101वां संविधान संशोधन अधिनियम, और ये कब लागू हुआ था? 2016 में। अच्छा, अगर हम इंडिया में बात करते हैं कि जीएसटी सबसे पहले कौन से राज्य ने लागू करी थी, ये ज़रूर याद रखेंगे। तो भारत में असम राज्य में सबसे पहले जीएसटी लागू की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि संविधान संशोधन द्वारा मेघालय असम से अलग करके बनाया गया। तो मेघालय एक नया राज्य बना था जो असम से अलग हुआ था, और ये किस संविधान संशोधन द्वारा हुआ? बाईसवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ उनहत्तर। नेक्स्ट है कि संविधान संशोधन के अंतर्गत अन्य पिछड़ा वर्ग को शिक्षण संस्थाओं में प्रवेश हेतु 27% का आरक्षण दिया गया। तो जो ओबीसी कैटेगरी है, अगर वो किसी भी इंस्टीट्यूशन में एडमिशन लेते हैं उनको 27% का जो आरक्षण है ये किसके अंतर्गत दिया गया है? तिरानवे संवैधानिक संशोधन अधिनियम 2005। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित संविधान संशोधनों में से कौन सा एक बताता है कि मंत्रिमंडल में कुल मंत्रियों की संख्या प्रधानमंत्री को सम्मिलित करते हुए लोकसभा के कुल सदस्यों की संख्या के 15% से अधिक नहीं होगी? तो ये कौन सा संविधान संशोधन बताता है? राइट आंसर है इक्यानवा संविधान संशोधन अधिनियम 2003। अगला है, भारतीय संविधान के किस संशोधन के द्वारा स्पष्ट रूप से ये व्यवस्था दी गई है कि भारत के राष्ट्रपति मंत्रिपरिषद की सलाह को मानने के लिए बाध्य हैं? जो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर एडवाइस करेंगे प्रेसिडेंट को, वो बाउंड है उसको मानने के लिए। तो इसके लिए भी एक संशोधन हुआ जो कि था चवालीसवां संविधान संशोधन 1978। अगला क्वेश्चन है, कौन सा संवैधानिक संशोधन ईडब्ल्यूएस आरक्षण से संबंधित है? ईडब्ल्यूएस आरक्षण जो है ये है आर्थिक रूप से पिछड़े वर्ग, इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन रिजर्वेशन, और इसके लिए जो संशोधन किया गया था वो था 103वां संवैधानिक संशोधन 2019। अभी जो 103वां संविधान संशोधन अधिनियम है ये सामान्य श्रेणी जो जनरल कैटेगरी में आते हैं उनमें जो आर्थिक पिछड़े वर्ग हैं, जो ईडब्ल्यूएस वाले हैं, उनको सरकारी नौकरी में 10% का जो है वो आरक्षण ये प्रदान करता है।
अगला क्वेश्चन देखिए, किस संविधान संशोधन में लोकसभा के सदस्य की संख्या अधिकतम 545 निश्चित की गई थी? लोकसभा के मेंबर्स की संख्या जो 545 बढ़ाकर फिक्स की गई, उसके लिए संविधान संशोधन हुआ इकतीसवां संविधान संशोधन 1973। नेक्स्ट है देखिए, किस संविधान संशोधन में लोकसभा तथा विधानसभाओं के कार्यकाल में एक वर्ष वृद्धि करके कार्यकाल छः वर्ष कर दिया गया था? तो ये किस संविधान संशोधन में किया गया था? सही आंसर है बयालीसवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस संविधान संशोधन में दिल्ली का नाम राष्ट्रीय राजधानी राज्य क्षेत्र दिल्ली एनसीआर किया गया? तो दिल्ली का जो नाम है उसको बदलकर जो एनसीआर किया गया, national capital territory of Delhi, इसके लिए संविधान संशोधन कौन सा हुआ था? उनहत्तरवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ इक्यानवे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस संविधान संशोधन द्वारा यह व्यवस्था की गई है कि उपराष्ट्रपति के चुनाव के लिए संसद के दोनों सदनों की संयुक्त बैठक बुलाना आवश्यक नहीं है? ऐसा कोई कंपलसरी नहीं कि दोनों सदन एक साथ बैठक करें उपराष्ट्रपति के चुनाव के लिए। तो ये किस संशोधन के द्वारा व्यवस्था की गई? आंसर is ग्यारहवां संवैधानिक संशोधन उन्नीस सौ इकसठ। नेक्स्ट है कि किस संवैधानिक संशोधन द्वारा छः से चौदह वर्ष तक की आयु के बच्चों के लिए निःशुल्क और अनिवार्य शिक्षा प्रदान करने का प्रावधान किया गया? तो ये प्रावधान किया था छियासीवें संवैधानिक संशोधन 2002 के द्वारा। अगला क्वेश्चन है, किस संविधान संशोधन द्वारा अन्य पिछड़ा वर्ग आयोग को संवैधानिक दर्जा प्रदान किया गया? तो जो ओबीसी कमीशन है इसे कॉन्स्टिट्यूशनल स्टेटस का दर्जा दिया गया एक सौ दोवें संविधान संशोधन अधिनियम 2018 के द्वारा। अगला क्वेश्चन, किस संविधान संशोधन द्वारा गोवा, दमन और दीव को भारतीय संघ में मिलाया गया? गोवा, दमन, दीव जो भारतीय संघ इंडियन यूनियन में मर्ज किए गए, इसके लिए अमेंडमेंट हुआ था बारहवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ बासठ। अगला क्वेश्चन, विधानसभा में किसी दल के निर्वाचित सदस्यों की दल बदल पर प्रतिबंध किस संविधान संशोधन द्वारा लगाया गया? तो ये जो बैन लगाया गया देखिए, ये लगाया गया बावनवें संविधान संशोधन अधिनियम द्वारा, जो कि आया था उन्नीस सौ पिचासी में।
फ्रेंड्स, अगले क्वेश्चन की बात करती हैं। किस संविधान संशोधन द्वारा प्रथम अनुसूची में परिवर्तन करके बेरूबाड़ी खुलना क्षेत्र पाकिस्तान को दे दिया गया? पहली अनुसूची में देखिए कुछ ना कुछ चेंजेस किए गए और जो बेरूबाड़ी खुलना क्षेत्र है ये किस देश को दिया गया ये भी ध्यान रखेंगे, पाकिस्तान को। और इसके लिए संशोधन कौन सा हुआ था? नौवां संविधान संशोधन 1960। अगला क्वेश्चन देखिए कि संविधान संशोधन द्वारा लोकसभा की अधिकतम सदस्य संख्या 520 निर्धारित की गई। सही आंसर है सातवां संविधान संशोधन 1956। तो इसके द्वारा जो लोकसभा है उसकी अधिकतम सदस्य संख्या 520 जो है निर्धारित की गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि संविधान संशोधन में लोकसभा एवं विधानसभाओं की सीटों की संख्या में सन 2026 तक कोई परिवर्तन नहीं करने की व्यवस्था की गई। कि अब जो भी परिवर्तन है देखिए अब 2026 तक कोई परिवर्तन नहीं होगा, ये व्यवस्था की गई थी चौरासीवें संविधान संशोधन अधिनियम 2001 के द्वारा। अगला क्वेश्चन है किस संविधान संशोधन में पंचायती राज व्यवस्था को संवैधानिक दर्जा प्रदान किया गया? तो वो कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट कौन सा है जिसके तहत पंचायती राज सिस्टम को कॉन्स्टिट्यूशनल स्टेटस का दर्जा मिला? तो सही आंसर कौन सा है? तिहत्तरवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ बयानवे। Very important question. अगला क्वेश्चन देखिए, संविधान संशोधन करने के विधेयक को वीटो करने की राष्ट्रपति की शक्ति सहमति देनी होगी शब्द से स्थापन्न करके किस संशोधन द्वारा छीन ली गई? तो यहाँ पे हमारा सही आंसर है चौबीसवें संविधान संशोधन 1971 से। अगला क्वेश्चन है, किस संविधान संशोधन में सिक्किम को 22वें राज्य के रूप में भारतीय संघ में जोड़ा गया था? तो जो सिक्किम राज्य है ना, ये इंडिया में 22वें राज्य के रूप में शामिल हुआ था 36वें संविधान संशोधन 1975 के द्वारा। असम राज्य की अगर हम थोड़ा सा सॉरी यहाँ पे सिक्किम की बात कर रही हैं हम, सिक्किम राज्य के बारे में चलिए थोड़े से पॉइंट्स को डिस्कस कर लेते हैं कि सिक्किम राज्य की राजधानी क्या है और सिक्किम के करंट में गवर्नर या राज्यपाल कौन है। सिक्किम राज्य की बात करें तो सिक्किम राज्य की कैपिटल क्या है, यानी राजधानी यहाँ की है गैंगटॉक। सिक्किम के देखिए मुख्यमंत्री याद रखेंगे कौन है, प्रेम सिंह तमांग सिक्किम के मुख्यमंत्री हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, किस संविधान संशोधन द्वारा अनुसूचित जनजाति के लिए राष्ट्रीय आयोग का गठन किया गया है? तो जो देखिए scheduled tribe, national commission for scheduled tribes है, इसका गठन किया गया और किस संविधान संशोधन द्वारा, जो कि है 89 संविधान संशोधन 2003।
नेक्स्ट है, किस संविधान संशोधन में पौंडीचेरी को संघ राज्य क्षेत्र के रूप में पहली अनुसूची में जोड़ा गया था? तो जो पौंडीचेरी है उसे फर्स्ट जो शेड-, शेड्यूल है उसमें जोड़ा गया था और इसके लिए अमेंडमेंट हुआ था कौन सा? चौदहवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ बासठ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस संविधान संशोधन द्वारा दादरा नागर हवेली को भारतीय संघ में शामिल कर उन्हें संघीय क्षेत्र की स्थिति प्रदान की गई? दादरा नागर हवेली को भारतीय संघ में शामिल किया गया था और जो संविधान संशोधन था वो था दसवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ इकसठ। अगला क्वेश्चन है, किस संविधान संशोधन द्वारा केंद्र सरकार द्वारा सेवा कर की वसूली एवं उसका केंद्र तथा राज्य सरकारों में वितरण की व्यवस्था की गई? जो भी देखिए सेवा कर यानी सर्विस टैक्स है वो कलेक्ट करेगी सेंट्रल गवर्नमेंट, फिर इसको स्टेट गवर्नमेंट और सेंट्रल में डिस्ट्रीब्यूट करेगी। तो इसके लिए जो पूरी ये व्यवस्था की गई, जो संविधान संशोधन हुआ वो था अट्ठासीवां संविधान संशोधन 2003। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस संविधान संशोधन द्वारा ये निश्चित किया गया कि राज्य की विधान परिषद की संख्या, जो सदस्य संख्या है वो विधानसभा की सदस्य संख्या की एक तिहाई से अधिक नहीं होगी? तो ये किस संशोधन द्वारा निश्चित किया गया? तो संशोधन हुआ था इसके लिए सातवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ छप्पन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस संविधान संशोधन में उत्तर पूर्वी क्षेत्र के पांच राज्य जिसमें है असम, नागालैंड, मेघालय, मणिपुर और त्रिपुरा और दो संघीय क्षेत्र मिजोरम, अरुणाचल प्रदेश का गठन किया गया था? तो उत्तर पूर्व राज्य जो हैं ये और जो दो संघीय क्षेत्र हैं इनका गठन किया गया था सत्ताईसवें संविधान संशोधन 1971 में। एंड फ्रेंड्स, ये हमारा आज का लास्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जिसमें पूछा है किस संविधान संशोधन द्वारा किराएदार और मकान मालिकों के विवादों को सुलझाने के लिए राज्य में ट्रिब्यूनल्स के गठन की व्यवस्था की गई। तो देखिए इसके लिए जो संविधान संशोधन हुआ था वो था पिछहत्तरवां संविधान संशोधन दो हुआ था उन्नीस सौ चौरानवे में। ठीक है, तो यहाँ पे फ्रेंड्स हमारे जो भी इम्पोर्टेंट देखिए अमेंडमेंट हुए कॉन्स्टिट्यूशन में, जो भी संवैधानिक संशोधन हुए उससे रिलेटेड हमने सभी इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज़ को यहाँ पे कवर किया है। अब हम बात करते हैं टेस्ट क्वेश्चंस की। तो पहला क्वेश्चन देखिए टेस्ट का, भारत के संविधान में पहली बार कब संशोधन किया गया था? तो पहली बार कब अमेंडमेंट हुआ था, कौन से ईयर में?
सेकंड क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा संशोधन अधिनियम मिनी संविधान माना जाता है? तो इसमें से किस अमेंडमेंट को कहा जाता है मिनी कॉन्स्टिट्यूशन? तो इन दोनों क्वेश्चन के आंसर आप लोग हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें फ्रेंड्स। तो आज के हमारा ये जो इम्पोर्टेंट टॉपिक था Polity का, यहाँ पे कंप्लीट हो गया है। फ्रेंड्स, अगर आप हमारी कोई भी eBOOK परचेज़ करना चाहते हैं तो इसके लिए आप हमारी वेबसाइट को विज़िट करें W W dot Ravi books P D F dot com. यहाँ आपको हमारी सारी इंपॉर्टेंट eBooks मिल जाएंगी। अभी रिसेंट आई है देखिए जनवरी से सितंबर तक के सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की, तो ये सब आपको मिलेगा कहाँ पे, वेबसाइट पे। इसके अलावा फ्रेंड्स आप लोग हमारी एप्लीकेशन को डाउनलोड ज़रूर करें। एप्लीकेशन जो है इसका नाम है Ravi Study GK। कहाँ से इसे आप डाउनलोड कर सकते हैं ये भी याद रखेंगे, इसे आप डाउनलोड कर सकते हैं प्ले स्टोर से ईजीली। अभी जो एप्लीकेशन है हमारी देखिए यहाँ पे आपको टेस्ट सीरीज़ दी गई है। इसके अलावा डेली Current Affairs जो हम आपको कवर कराते हैं उसके टेस्ट, उसकी पीडीएफ सब आप लोगों को हमारी एप्लीकेशन पे इजीली मिल जाएगी। तो आप लोग इसे प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं। सो फ्रेंड्स, आज का हमारा ये इम्पोर्टेंट सेशन यहाँ पे कंप्लीट होता है। Thank you so much for watching this video.